कल से पूरे धेश में lockdown का ऐलान हुआ है और जिस तरहसे पूरी दुनिया के अंदर Corona फैल रहा है उसको देखते वए lockdown का ये निरने बहुत जरूरी था आगर हम lockdown नहीं करते और अगर ये महामारी बहुत बुरी तरह से पूरे धेश में फैल जाती तो बहुत जादा तकलीफ पूरे देश में हो सकती थी अभी भी हम देख रहे हैं कि किस तरह से देश भर में केसे बढ़ते जा रहे हैं उनको रोकने के जरूरत है पिछले 24 गंटे में दिल्ली में पांच नए केस आए हैं जिसमें से एक केस फॉरें से आएवे वेक्ति का है और बाकी चार केस जो हैं वो दिल उन्हीं के आसपास के परिवार के लोगों के संक्रमित हैं तो टोटल दिल्ली में अब 35 केस हो गए हैं अब इसको किसी भी तरह से अपने को बढ़ने नहीं देना ये बहुत जरूरी है इस लॉकडाउन में एक तरफ तो अपने को घर में रहना है और दूसरी तरफ सरकार की जिम्मेदारी है कि हम आपको जो एसेंशल चीजे हैं जो जिन्दा रहने के लिए जरूरी चीजे हैं वो आपको मुहिया आसानी से होती रहें उसमें आपको कोई तकलीफ ना है किसी तरह की तकलीफ ना है तो एक तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के फिर से विंती कर रहा हूँ कि प्रधान मंतरी ने जो लॉकडाउन का एलान किया है ये सब लोग सब लोग इसका अच्छे से पालन करें घर से कोई बाहर ना निकले जब तक बहुत जादा केवल सबजी खरीदने के लिए दूद खरीदने के लिए केवल इस चीज के लिए अपने पडोस के अंदर जो भी दुकान है वहां तक अगर जाना हो तो जाएं आदवेज घर से बाहर कोई ना निकले अब एसेंशल सर्विसेज को चलते रहने के लिए उनको हमने पास देने का अरेंजिमेंट किया है वो पास कैसे ले सकते हैं सुभे मैंने इसके बारे में सारा तरकीब से बताया था मैं एक बड़ी फिर से बता देता हूँ जो जो सरकारी सेवाई है बिजली है पानी है इस तरह की जो जो सरकारी सिवाएं हैं, सरकारी अस्पताल हैं, वहाँ पे employees के पास अपने identity card होंगे. सरकारी दफ्तरों में ऐसे लोग, कई ठेके पे काम करने वाले मजदूर हैं, कई contract employees हैं, जिनके पास सरकारी ID नहीं हैं, उनके बारे में मैं बताता हूँ अभी, तो जिनके पास सरकारी ID हैं, वो अपना ID दिखाएंगे, रास्ते में कहीं भी अगर पुलिस मांगती हैं, उनको allow कर दिया जाएगा, जो private hospitals हैं, उनके अज अपने private hospitals के ID होंगे, वो भी चलेंगे, जो media वाले हैं, उनके पास अपने media के ID होंगे, वो भी चलेंगे, जिन लोगों के पास अपने ID नहीं हैं, चाहे वो सरकारी विभाग में काम करते हों, चाहे वो private hospital में काम करते हों, चाहे तो दूसरे प्राइवेट जैसे दूद देने का काम करता है, सबजी बेचने का काम करता है, मंडी में सबजी लाने का काम करता है, किसान है जो मंडी के अंदर सबजी ले जाने का काम करता है, दवाईयों की दुकान वाला है, दवाईयों की मैनिफेक्चरिंग यूनिट है, मो कि दुकान इनेसेंस जो किराने के दुकान अपने इलाके हैं, किराने के दुकान रोजमर्रा की जरूरतों की जैसे Ee साऑून होगया, टूथपेस्ट होगया यह और दवाईयों का समान. इन पांच चीजों से सम्बंदित दुकाने या ट्रांसपोर्ट करने का सारी विवस्था या मैनिफेक्चर करने की विवस्था या उनको स्टोर करने की विवस्था ये सारी चीजे अशेंशनल सर्विसद में आएंगे और ये सारी essential services हम लोग चाते हैं कि ये अच्छे से चलती रहे तो इसके लिए इन सारे लोगों को pass की ज़रूरत है जो लोग भी इन सारी essential services की manufacture में लगे हुए हैं ट्रांस्पोर्टेशन में लगे हुए हैं storage में लगे हुए है, warehouses में लगे हुए और दुकानों में लगे हुए है उन सब लोगों के लिए हम passes देंगे, तो जिन जिन के पास ID हैं, वो ID इस्तेमाल करें, जिन के पास ID नहीं है उनको हम E pass देने की विवस्था शुरू कर रहे हैं, मैं आपको एक number दे रहा हूँ, number है 1031